सो गाइस, अगर आप लोगों का इंस्टाग्राम क्रैश हो जाता है, Crashing की प्रॉब्लम आती है आप लोग के आईडी से, तो कैसे आप लोग इस प्रॉब्लम को फिक्स करेंगे इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो सबसे पहले तो हम ये चेक कर लेते हैं कि जो आप लोग का इंस्टाग्राम अकाउंट है उसमें कोई बग तो नहीं है। बग को फिक्स करने के लिए आप लोग को जाना होगा इंस्टाग्राम पे। Then हम अपनी प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे, टॉप पे थ्री लाइन मिलेगा इस पर क्लिक करेंगे, सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे, हेल्प पे क्लिक करते हैं, रिपोर्ट अ प्रॉब्लम पे क्लिक करेंगे, shake phone to report problem. तो सिंपली अपने फ़ोन को हम सेक कर लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे लिखा था did something go wrong, report a problem पे भी क्लिक करेंगे, देखिए can't create a bug report at this time. तो अभी तो फ़िलहाल हमारे इंस्टाग्राम अकाउंट में कोई भी बग नहीं है। अगर आप लोग के फ़ोन में भी कुछ टाइप का इंटरफेस आ रहा है तो इसका मतलब आप लोग के इंस्टाग्राम में कोई भी बग नहीं है, आप लोग को कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी, नहीं आ भी रही होगी। ओके, बट अगर इसमें इस टाइप का आप लोग को इंटरफेस नहीं आ रहा है, आप लोग कोई दूसरा इंटरफेस आ रहा है जिसमें कि फॉर्म फिलअप करने का ऑप्शन आ रहा है, तो आप लोग को जो भी प्रॉब्लम आ रही है, क्रैश कर, क्रैश हो रहा है आप लोग का इंस्टाग्राम आईडी, तो आप लोग को उससे रिलेटेड आप, आपको फॉर्म फिलअप कर देना है। उसमें आप लोग का फॉर्म जाएगा, विद इन वन वीक के अंदर आप लोग की प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। ठीक है, और अगर ये तरीके से भी आप लोग की प्रॉब्लम फिक्स नहीं होती है तो आप लोग को जाना होगा अपने फ़ोन के प्ले स्टोर पे। Then आप लोग को सर्च करना होगा यहाँ पे इंस्टाग्राम। इंस्टाग्राम सर्च करने के बाद इंस्टाग्राम में कोई अपडेट अवेलेबल होगा तो सिंपल आप लोग अपने इंस्टाग्राम को अपडेट कर लीजिएगा। ठीक है, या फिर आप लोग को जाना होगा अपने फ़ोन की सेटिंग्स पे और यहाँ पे हम क्लिक करते हैं ऐप्स पे, सर्च बार पे हम क्लिक करेंगे और सर्च करेंगे इंस्टाग्राम। तो यहाँ पे हम सर्च कर लेते हैं इंस्टाग्राम और इंस्टाग्राम के स्टोरेज पे जाइएगा। Then आप लोग को इंस्टाग्राम का एक बार डाटा को क्लीन कर लेना होगा। बट डाटा क्लीन करने से पहले आप लोग एक चीज़ सोचिएगा कि जब आप लोग डाटा क्लीन करेंगे तो आप लोग को फिर से लॉगिन करना पड़ेगा, तो वहाँ पे आप लोग का user ID, user name, password मालूम रहना चाहिए, तो ही जाके आप लोग इसका डाटा क्लीन करिएगा। आप लोग यूज़र आईडी, यूज़र नेम पता कर लिए, उसके बाद आप लोग डाटा क्लीन करें, फिर से आप लोग लॉगिन करें अपने इंस्टाग्राम पे, हंड्रेड परसेंट आप लोगों की प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। तो सिंपल आप लोग ये मेथड को यूज़ करना, आप लोग की प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.